हाई वेलकम बैर आज के इस वीडियो में हम लोग सीक्वेल के एक इंस्ट्रेस्टिंग कोस्टिन के बारे में डिस्कॉस करेंगे जो कि है एक फ्लाइट टेबिल आप देख सकते हो फ्लाइट टेविल के अंदर हमें CID है और फ्लाइट आइड है और ओडिजीन और डेस्टिन लोड तो हम इसको किस तरीके से करेंगे हम सिंपली अगर फ्लाइट को अगर सेल्फ जॉइन उस करें मैं टेबिल को दो बार कर रहा हूं तो आप देख सकते हो अगर हम इसे जॉइन लगाना है तो हम CID के साथ CID का जॉइन लगाएंगे और हम फ्लाइट जो है इसका डेस् से का डेस्टेसन साथ इसका ओरिजिन का हम जॉइन लगाएंगे तो चली इसको रुण करते हैं पहले सिल्एट व फ्लाइट इसे हम इसे एलियर देटे हैं ओके एंड इनर जोईन इनर इनर जोईन उसका और इसका ऐडी का जॉइन लगाएंगे and one more join लगेगा and f1. इसका destination and इसका origin तो f1.destination equals to f2.origin तो हम इसे सारे star लगा के डिस्प्ले कराते हैं अगर हम इसे run करें तो you can see cid equals to 1 flight id and flight id 2 यहाँ पर है तो origin equals to Delhi और destination equals to Bangalore तो हमें क्या करना है कोई भी एक कॉलम उठाते हैं like f1.cid comma and then f1.origin is the origin होगा comma a2.destination तो क्या होगा इसकेस में origin Delhi to Bangalore and Mumbai to Kolkata तो आप देख सकते हो अगर वीडियो पसंद आया तो प्लीज वीडियो को लाइक करें अगर आप इस चैनल पहली वाइस करें तो प्लीज श्क्राइब इस चैनल तो मिलते हैं नेक्स्ट ऐसे कुछ इंट्रेस्टिंग को लेकें गुडबाई बढू Mai्सेपर लेकाındaki हो आप हो अगर भीडियो को यह कुछ धो मिलते हैं